हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं rajcomics में parmanu सीरीज़ की अगली कॉमिक्स चट्टान। संजय गुप्ता पेश करते हैं चट्टान। लेखक हनीफ अजहर, संपादक मनीष गुप्ता, चित्रांकन मनु। अंतरिक्ष का विस्तार कितना है इसकी गणना नहीं की जा सकती। अंतरिक्ष कहाँ से शुरू है और कहाँ ख़त्म, इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। ठीक उसी तरह अंतरिक्ष में घटने वाली उन घटनाओं का भी अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, जिनमें कभी-कभी धरती को भी दो चार होना पड़ता है। जब कोई उल्का पिंड अपने पथ से भटक कर पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति में फंसकर पृथ्वी पर आ गिरती है, लेकिन पृथ्वी पर ऐसी घटनाओं का अक्सर कोई गवाह नहीं होता, न तब जब ऐसी घटनाओं का निशाना सुनसान होता है और न तब जब उसका निशाना वह जगह होती है जहाँ इंसान रहते हैं। धाड़! आज भी ऐसी ही एक घटना घटी है, आज भी उसका कोई गवाह नहीं है, लेकिन यह घटना जल्दी ही एक बड़ी दुर्घटना बनने जा रही थी और उसका गवाह जल्दी ही यह सारा शहर बनने जा रहा था, छपाक, जो अपने अपने कामों में व्यस्त था, ठीक परमाणु की तरह। तो मैं सेंट्रल जेल पहुंचाने से पहले मैं तुमसे पूछताछ करके उन हीरो तक पहुंच जाना चाहता हूं जो तुमने जगन सेठ से लूटे थे। हमारी वजह से हमारा दुश्मन सिर्फ एक ही जगह पहुंचता है और वो जगह शमशान होती है। धाय! साय साय। और तू भी वहां कई पीसों में बटकर पहुंचेगा परमाणु। मुझे शमशान पहुंचाने का अरमान रखने वाले जेल तो पहुंचते हैं, लेकिन बाद में। वे पहले पहुंचते हैं अस्पताल, फटाक, अपने टूटे हुए थोबड़ों ताड़ और हड्डियों का इलाज करवाने के लिए, भड़ाक। अब तो तुम्हें तसल्ली हो गई ना कि मैं हीरो तक पहुंच सकता हूं, इसलिए अपनी और दुर्गति करवाने से दुर्गति करवाने से अच्छा है तुम मुझे उनका पता बताओ। वो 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 सामने तालाब के पास जो पीपल का पेड़ है, उसी की कोह में हमने उन हीरो को छिपा रखा है। फाड़। ओके, जब तक मैं उन हीरो को निकाल कर लाता हूँ तब तक तुम अपने साथियों की तरह एक नींद ले लो। होश में बचे उस आखिरी बदमाश को बेहोश करने के बाद परमाणु ने तालाब के पास मौजूद पीपल के पेड़ की खोह के अंदर से हीरे बरामद किए। यही है वे हीरे। अब मैं इन्हें और इनके लुटेरों को लेकर वापस लौटता हूँ। ओह, ये एकाएक मुझे क्या हुआ? मेरा सिर क्यों चकराने लगा? मेरे सारे शरीर में चींटियां सी क्यों रेंगने लगी? आह, मेरे मस्तिष्क की सभी नसें फट पड़ने को तारू क्यों हो रही हैं? ओह! एक पल में ही परमाणु के साथ कई आश्चर्यजनक घटनाएं घटी और दूसरे ही पल शांत हो गई। ओह, पता नहीं क्या हुआ था मुझे, जो अपने आप ही सामान्य हो गया। क्या था ये? परमाणु की समझ में कुछ ना आया। फिर वापस उड़ चला परमाणु, इस बात से बेखबर कि उसके पीछे घट रहा था ऐसा कुछ जिसे वह देख लेता तो निसंदेह वह खुद को यह यकीन दिलाने की कोशिश करता कि वह जाग रहा है या सो रहा है, क्योंकि जो घट रहा था वह था एकदम अविश्वसनीय, अकल्पनीय। नीले रंग की वह चट्टान तेजी से अपना रूप परिवर्तित कर रही थी, जो पल भर बाद ही परमाणु बन गया।
जिसके पास परमाणु की तरह ही उड़ सकने की शक्ति थी, जिसके पास परमाणु जैसी विशेष एस्बेस्टस से निर्मित सर्किट युक्त पोशाक थी, परमाणु शक्ति से भरी बेल्ट थी, उसके पास हर चीज़ परमाणु की ही थी। परमाणु से अलग था तो सिर्फ़ उसका रंग। बड़ा अनोखा है ये पृथ्वी ग्रह, बहुत अधिक शक्तिशाली है। यहाँ पाया जाने वाला जीवन नाभिकीय शक्तियों का भंडार भरा हुआ है यहाँ के प्राणियों में, जिसकी वजह से यहाँ के वासी कभी भी अणुओं में विखंडित हो सकते हैं और फिर पुनः मिलकर शरीर का रूप ले सकते हैं। नाभिकीय तरंगों से कैसा भी घातक प्रहार कर सकते हैं। लेकिन ये छोटी सी थैली में मौजूद टुकड़े कैसे हैं जो मेरे जिस्म से भी ज़्यादा मज़बूत और चमकदार हैं? अवश्य ही यह मनुष्यों की शक्ति या उनका कोई हथियार होगा या शायद कुछ और। इसके बारे में मैं बाद में सोचूँगा। फ़िलहाल तो मुझे अपने इस अभियान के लिए तुरंत निकल पड़ना चाहिए जिसके लिए मैं यहाँ आया था। मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है, क्योंकि जल्दबाजी में मैं पृथ्वी के मानव के शरीर और उसकी शक्तियाँ धारण करने की भूल कर चुका हूँ। अपनी गणना में अभी अभी मुझे पता चला कि हमारे ग्रह और पृथ्वी के ग्रह के ध्रुव अलग अलग हैं, इसलिए उस मानव की धारण की गई ऊर्जा के कारण मैं यहाँ के समय अनुसार अड़तालीस घंटों में ब्लास्ट हो जाऊँगा और ऐसा होते ही मेरी सारी ऊर्जा और शक्ति उसे उस मनुष्य में समा जाएगी जिसका ये शरीर मैंने धारण कर रखा है, और ऐसा हुआ तो वह हमारे ग्रह का सारा रास सारा रहस्य समझ जाएगा। इसलिए अड़तालीस घंटे में अपने ग्रह की भलाई के लिए हर काम करने के साथ साथ मुझे उस मानव को भी खत्म करना होगा ताकि हमारे ग्रह का रहस्य सदा रहस्य बना रहे। एक अनजान खतरा परमाणु पर मौत बनकर मंडराने लगा था और परमाणु को इसकी भनक भी नहीं थी। वह तो अगले दिन इंस्पेक्टर विनय के रूप में कमिश्नर साहब के सामने मौजूद था। वेल डन विनय, इन हीरो को रिकॉर्ड समय में बरामद करके तुमने पुलिस डिपार्टमेंट की लाज रख ली। Thank you sir. मुझे उम्मीद है इसी केस की तरह तुम उस केस को भी जल्दी निपटा लोगे जिसके रहस्य ने हम सबके दिमागों के फ्यूज उड़ा रखे हैं। किस केस की बात कर रहे हैं सर? कल रात शहर के मशहूर गोल्ड सप्लायर हीराचंद के बड़े वॉल्ट में रखा सौ किलो सोना गायब हो गया और आश्चर्य की बात यह है कि वॉल्ट के दरवाजे और उसके तालों के खरोच तक नहीं आई। और ऐसा सिर्फ गोल्ड स्टार में ही नहीं हुआ, चांदी, पीतल, लोहा और स्टील के कई स्टोर के मालिकों ने थानों में कंप्लेंट लिखवाई है कि उनके स्टोर भी रहस्यमय ढंग से रातों रात खाली हो गए। ओह, ऐसा कैसे हो सकता है? हुआ ऐसा ही है इंस्पेक्टर, इसका पता तुम्हें लगाना है कि ये सब कैसे हुआ। Okay sir. कमिश्नर को सैल्यूट करके उनके ऑफिस से बाहर निकला इंस्पेक्टर विनय तुरंत ही उस रहस्यमयी केस पर सक्रिय उठा। मकड़ी के जाले की तरह उलझा हुआ केस है ये। इसमें मुझे शत प्रतिशत सफलता मिले इसके लिए मुझे प्रोफेसर साहब की सहायता लेनी होगी। शहर के चप्पे चप्पे पर टिकी उनकी नज़रों को और भी ज़्यादा सतर्क रखने के लिए उन्हें बुलाना होगा, उन्हें बोलना होगा, उन्हें बोलना होगा। इंस्पेक्टर विनय ने प्रोफेसर से संपर्क स्थापित करके उन्हें स्थिति से अवगत कराया और फिर वह परमाणु बनकर निकल पड़ा उस रहस्य की खोज में। जल्दी परमाणु को सुनाई दिया प्रोफेसर का हैरत से लबालब भरा स्वर। एक आश्चर्यजनक घटना से सामना करने के लिए तुरंत ही पुराने यमुना के पुल के पास पहुंचो परमाणु। क्या है वहाँ प्रोफेसर? आठवां अजूबा जिसे देखने के बाद तुम भी मेरी तरह अपनी आँखों पर विश्वास नहीं करोगे।
जल्दी वहाँ पहुँचो। Okay professor. परमाणु तुरंत ही अपनी सुपर गति से यमुना पर स्थित पुराने पुल की तरफ़ लहराया और वहाँ पहुंचकर ऐसे जड़ होकर रह गया मानो उसके सारे शरीर को लकवा मार गया हो। आँखें ऐसे फटी की फटी रह गई मानो पथरा गई दिमाग ऐसे सुन्न होकर रह गया मानो वो कुंद हो गया और ऐसा सब इसलिए हुआ क्योंकि परमाणु के सामने खड़ा था वह जिसके आगे आठवां अजूबा भी बच्चा था। कहीं मैं कोई आईना तो नहीं देख रहा, क्योंकि सामने मैं अपने आप को ही खड़ा देख रहा हूँ। सामने वाला भी मेरी तरह ही परमाणु है, फ़र्क है तो सिर्फ़ रंग का, लेकिन वह कर क्या रहा है? परमाणु का वह प्रतिरूप जो कर रहा था वह और भी ज़्यादा हैरत अंगेज था। उसने जो तरंगें छोड़ी हैं, उन्होंने आश्चर्यजनक तरीके से पुल के आधे हिस्से को अपने स्थान से गायब कर दिया है। और अब उसने अपनी तरंगों का निशाना बनाया ट्रैफ़िक को। ओह, ये तो ट्रांसमिट तरंगें हैं जो बस, ट्रक वगैरह को तेज़ी से ट्रांसमिट कर रही हैं। ये तो वही तरंगें जिनकी मदद से मैं ट्रांसमिट होता हूँ। और ऐसा उसने उन तरंगों को कई गुना बढ़ाकर किया है। इसका मतलब इसकी सिर्फ़ वेशभूषा ही मेरी जैसी नहीं, शक्तियाँ भी मेरे समान है। लेकिन ऐसा इसने क्यों और कैसे किया, ये सब मुझे यही बताएगा। लेकिन तब जब मैं इसके होश ठिकाने लगाकर उसे ऐसा करने के लिए मजबूर कर दूँगा। ता उफ! परमाणु अपने तेज वार से उस पर कोई असर तो न डाल पाया, लेकिन उसका ध्यान अपनी तरफ़ खींचने में ज़रूर सफल हुआ। परमाणु? हाँ। जिसका रूप और शक्ति चुराकर तू सारे शहर में तहलका मचाए हुए है। तूने ऐसा कैसे किया? मुझे तुझसे इसका जवाब चाहिए। ओह, इसके सामने आते ही एकाएक क्या हुआ कि मेरे शरीर में चींटियाँ सी रेंगने लगी, मेरे मस्तिष्क में हलचल मचने लगी। परमाणु रस्सी से मुझे बांधने की कोशिश करना बेकार है क्योंकि मैं परमाणु ब्लास्ट छोड़ सकता हूँ, जो निश्चय ही तेरी परमाणु रस्सी से कहीं अधिक शक्तिशाली है। उफ, मेरी बेचैनी बढ़ती जा रही है और अब तो मेरा शरीर तेज़ी से कमज़ोर भी होता जा रहा है। मुझे जल्दी परमाणु छल्लों का इस्तेमाल करके इसे काबू में करना होगा। परमाणु छल्लों का भी मुझ पर वार करना बेकार है। उसके वार बिल्कुल मेरे वारों जैसे हैं, लेकिन वे मुझसे अधिक शक्तिशाली और विध्वंसक है। इसलिए उस पर अपना सटीक प्रहार करने के लिए मुझे चालाकी से काम लेना होगा। और इसके लिए सबसे बेहतर तरीका यह है कि मैं यहाँ से ट्रांसमिट होकर इसके पीछे पहुँच जाऊँ और उस पर करूँ परमाणु ब्लास्ट, जो निश्चय ही उसे संभलने से पहले ही खत्म कर देंगे। ओह, भूल गया परमाणु, मैं भी तेरी तरह ट्रांसमिट हो सकता हूँ, तेरे से कई गुना अधिक तेज़ी से। पलक भी न झपक पाई थी कि वह ट्रांसमिट होकर स्तब्ध परमाणु के सामने आ खड़ा हुआ और उस पर कर दिया परमाणु ब्लास्ट। चट्टान के वारों में भी तेरे वारों से कई गुना अधिक तेज़ी और शक्ति भरी है। उफ! परमाणु ब्लास्ट का वह भीषण प्रहार कोई साधारण इंसान सह लेता तो कई दिनों तक नहीं उठ पाता, लेकिन वह परमाणु था जो कमज़ोर होते हुए भी एक क्षण में खड़ा हो गया। जिस तरह लोहे को लोहे काटता है, उसी तरह चट्टान को यह चट्टान काटेगी। परमाणु क्रियाओं का एक बहुत बड़ा लाभ है कि अगर वह अत्यधिक परिष्कृत हों तो उनसे किसी भी वस्तु को अपना मनचाहा रूप दिया जा सकता है। रुई नामक ऐसी वस्तु का रूप जो शरीर के से टकराती तो है, लेकिन ज़रा भी चोट नहीं पहुंचाती। इसमें मेरी तरह ही नापकीय शक्तियाँ हैं, लेकिन पदार्थ का रूप बदल देने का कमाल मैं भी नहीं कर सकता। मेरे शरीर की ताकत तेज़ी से कम होती जा रही है। मेरा मस्तिष्क फटने फटने को उतारू है। इससे पहले कि मैं बेहाल होकर गिर जाऊँ, मुझे इस पर ज़्यादा से ज़्यादा वार कर देने चाहिए। मेरा कोई वार तो उस जगह, उस पर असर करेगा। ट्रांसमिट तरंगों को मैंने इतना परिष्कृत कर लिया, परमाणु की किसी भी धातु को क्षण भर से पहले ट्रांसमिट करके ऐसे गायब कर सकती है। और बची कुची सॉरी लोहे के खंबे के नष्ट होने के बाद कांपते हाथों और क्षीण होती शक्ति के बावजूद भी परमाणु ने उखाड़ लिया वह पेड़। कड़ाक! और बची कुची पूरी शक्ति से उसे चट्टान की तरफ़ उछाल दिया। अपनी शक्ति का प्रदर्शन तो खूब दिखा चुका परमाणु। अब मेरी शक्ति का एक छोटा सा नमूना देख। यह तरंगें मेरी तरफ़ बढ़ती किसी भी वस्तु को चट्टान में बदल देती हैं और फिर उसे लेकर मेरे शत्रु से जा टकराती है। धड़ाक! उस चट्टानी पेड़ के रूप में मानो परमाणु से कोई पर्वत टकराया हो। पछाड़ खाकर नीचे गिरा परमाणु अब न उठ पाया, क्योंकि उठने के लिए जो बल चाहिए होता उसका एक कतरा भी परमाणु के शरीर में शेष न था। आह, मेरा शरीर, मेरा मस्तिष्क, मेरी ताकत, सभी ने जवाब दे दिया। आह हा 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 हा। मेरी शारीरिक शक्ति के कारण तू मरने जा रहा है परमाणु। तेरा शरीर चिथड़ों में बदलने जा रहा है परमाणु। सिर्फ़ कुछ ही पलों में, और इसके साथ ही मेरा रहस्य जान सकने वाला समाप्त हो जाएगा। चट्टान के हलक से उबलते ठहाके और परमाणु के कंठ से निकलती चीखें इस बात की घोतक थी कि परमाणु सचमुच खत्म होने जा रहा था। मौत उसे किसी भी पल अपने आगोश में लेने के लिए आतुर थी, लेकिन तभी हुआ परमाणु को नई ज़िंदगी देने वाला वह चमत्कार, और वह चमत्कार करने वाली थी प्रलंका। ठीक समय पर प्रोफेसर ने मुझे परमाणु की सहायता करने का आदेश ना दिया होता तो सचमुच आज मिट गया था परमाणु का नामो निशान। जल्दी प्रलंका परमाणु को लेकर प्रोफेसर कमल कुमार की लैब में पहुँच गई थी। जब प्रोफेसर के अथक प्रयासों से परमाणु के होशो आवाज़ के साथ उसकी शारीरिक शक्ति देर तक, देर रात तक वापस लौटी। आपने मेरी जान बचाई, इसके लिए धन्यवाद प्रोफेसर। अब मैं दोबारा जाकर उसे अपने काबू में करने की कोशिश करता हूँ। ठहरो परमाणु। दुश्मन के बारे में जाने बिना उससे जा, जा भिड़ना मूर्खता है। इसलिए कुछ देर रुको। मैंने चट्टान के शरीर को विभिन्न एंगलों से स्कैन कर लिया है। वह क्या है? उसमें तुम्हारी ऐसी शक्ति कहाँ से आई? इसके बारे में मैं तुम्हें अभी अध्ययन करके बताता हूँ। इतना कहकर अपने अध्ययन में व्यस्त हो गए प्रोफेसर। जल्दी उनके कंठ से गूंजी वह गंभीर आवाज़। तुम्हें यह जानकर अत्यंत हैरानी होगी परमाणु की वह चट्टान के शरीर पर पृथ्वी पर पाया जाने वाला मात्र एक तत्व है, जो उन हीरो के रूप में है जो उसकी कमर में टंगी थैली में मौजूद है। मेरी गणना कहती है कि वह पृथ्वी से एकदम उल्टी गति करने वाले शुक्र ग्रह से आया है। कोई विकसित प्राणी है।
उसने जब मेरे शरीर को ग्रहण किया था, उस समय मेरे पास भी वे हीरे थे। मेरे शरीर, मेरे शक्ति के साथ साथ उस अनोखे इंसान ने उन हीरों को भी ग्रहण कर लिया है। वह इंसान नहीं है परमाणु। उसका शरीर सैकड़ों धातुओं से बना एक पत्थर है जिसे कंट्रोल कर रहा है एक शक्तिशाली दिमाग। वह दिमाग जो मनुष्यों के दिमाग से कई गुना ज़्यादा विकसित और शक्तिशाली है, उसी अत्यंत विकसित दिमाग की बदौलत वह किसी के भी शरीर की हूबहू संरचना और शक्तियों को ग्रहण कर सकता है। ठीक उसी तरह जिस तरह उसने तुम्हारे शरीर और तुम्हारी शक्तियाँ ग्रहण कर रखी हैं, लेकिन अपने दिमाग की बदौलत उसने उन शक्तियों की क्षमता कई गुना अधिक बढ़ा ली है। उसके सामने पहुँचते ही तुम्हारे शरीर के साथ घटने वाली क्रियाओं का संबंध उसके पृथ्वी की तुलना में विपरीत घूर्णन करने वाले शुक्र ग्रह के कारण है। इसी वजह से सॉरी।
तो मैग्नेट के बारे में तो जानते हो ही हो। उसमें नेगेटिव और पॉजिटिव दो ध्रुव होते हैं। पॉजिटिव को अगर नेगेटिव के सामने लाया जाए तो मैग्नेट आपस में चिपक जाते हैं, जबकि पॉजिटिव को पॉजिटिव या नेगेटिव को नेगेटिव के सामने लाने से दोनों ध्रुव एक दूसरों को विपरीत दिशा में ढकेलते हैं। ठीक ऐसा ही तुम्हारे साथ हो रहा है। चट्टान शुक्र ग्रह से आया है, जहाँ के ध्रुव पृथ्वी के ध्रुव से एकदम विपरीत है। इसी वजह से वह अपनी शक्तियों के बल पर तुम्हारा रूप ग्रहण करने में सफल हुआ, लेकिन जैसे ही उसने ऐसा किया उसकी शारीरिक शक्ति भी समान यानी पॉजिटिव हो गई। अब जैसे ही तुम दोनों आमने सामने आते हो तुम्हारे शरीर में प्रतिक्रियाएँ शुरू हो जाती हैं। यानी मेरी ही तरह चट्टान भी अपने आप को विचलित और कमज़ोर महसूस करता है। बिल्कुल, लेकिन उसका मस्तिष्क अधिक शक्तिशाली है, इसलिए चट्टान सब झेल जाता है। लेकिन अगर तुम दोनों ज़्यादा देर एक दूसरे के सामने रहे तो तुम्हारा शरीर फट जाएगा।
तुम्हारे शरीर के फटने से जो विनाश होगा उससे कई हज़ार गुना विनाश उसके फटने से होगा। अगर चट्टान का शरीर फट गया तो उसके शरीर में मौजूद अत्यधिक विकसित परमाणु विकिरण तबाह मचा देंगे। इसलिए उसके सामने मत पड़ना परमाणु, वरना अनर्थ हो जाएगा। ओह, इसका मतलब जो विनाश मैं मचा रहा है मैं उसे नहीं रोक सकता। सच्चाई यही है परमाणु, लेकिन तुम चिंता ना करो, मैं कोई ना कोई हल निकाल ही लूँगा। दृढ़ता से भरा हुआ था प्रोफेसर का चेहरा, जबकि शहर से बाहर बने इस पावर स्टेशन के बाहर मौजूद चट्टान के चेहरे पर मौजूद थी शैतानियत। यूरेनियम नामक दुर्लभ धातु का भंडार मौजूद है उस भवन में। यूरेनियम के भंडार को अपने ग्रह पर भेजना मेरी एक बड़ी उपलब्धि होगी। चट्टान ने कदम बढ़ाए। इसी के साथ आ पहुँचे उसके कदमों को रोकने वाले। रुको, तुम्हारा अगला कदम तुम्हें मौत के मुंह में ले जाएगा। चट्टान को रोक पाओ इतनी शक्ति ना तो तुम्हारे हथियारों में है और ना तुम में, इसलिए जाकर इसलिए जाओ जाकर अंतरिक्ष की सैर करो। तब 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 तब। ओह, उसने हमारे साथियों को ट्रांसमिट करके न जाने कहाँ पहुंचा दिया। खत्म कर दो इसे। बरस पड़ी इंसानी शरीर को छलनी कर देने वाली गोलियां, लेकिन उस चट्टानी शरीर पर उनका क्या असर पड़ना था। लगता है तुम अपने साथियों के बिना नहीं रह सकते, इसलिए जाओ उनके पास या जाओ अपने विनाश देवता के पास। आ, ओ, आ! एक क्षण में चट्टान के सामने की हर अड़चन हट चुकी थी।
और वह आगे बढ़ चुका था। जल्दी ही सारी पृथ्वी धातु विहीन हो चुकी होगी, क्योंकि अपने विनाश से पहले मैं पृथ्वी की धातुओं के सभी सैंपल अपने ग्रह पर पहुंचाऊँगा। अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब तू किसी धातु का एक कण भी अपने ग्रह पर भेज पाए उससे पहले ही परमाणु तुझे खत्म कर देगा। ता! तो फिर अपनी मौत के सामने आ खड़ा हुआ है पृथ्वी के कीड़े, अभी तेरा शरीर पहले की तरह छटपटाने लगेगा। ऐसा होने में अब थोड़ा समय लगेगा, शुक लगेगा। शुक्र ग्रह के बंदर, और तेरी धज्जियाँ उड़ाने के लिए इतना समय मेरे लिए बहुत होगा। प्रोफेसर ने मेरी पोशाक में एक ऐसा डिवाइस फिट कर दिया जो इसके सामने पड़ने से मेरे शरीर में बेचैनी कर देने वाली विभिन्न क्रियाएँ बहुत धीमी कर देगा। ठाक! उस डिवाइस की वजह से मैं इसके सामने ज़्यादा देर तक टिका रह सकता हूँ। उधर प्रोफेसर अपनी लैब में से ख़त्म करने का कोई उपाय खोजने में लगे हुए हैं और जब तक वे ऐसा नहीं कर लेते तब तक मुझे इसे रोक कर यहाँ मौजूद यूरेनियम के भंडार को भी बचाना है और अपने आप को भी। तो इसी तरह मेरे बारे में जान चुका है कीड़े, तू किसी तरह मेरे बारे में जान चुका है कीड़े। ओह, इसलिए अब तुझे तुरंत नष्ट करना अत्यंत आवश्यक हो गया है। परमाणु के संभलने से पहले ही परमाणु रस्सी उसके शरीर से लपटकर उसे बेबस करती चली गई। परमाणु ने उससे छूटना चाहा लेकिन वह सफल न हो पाया। इनसे छूटने न लेकर उड़ने की नहीं, नष्ट होने की तैयारी कर, क्योंकि तुझे नष्ट करने आ रहा है यह परमाणु ब्लास्ट। ओह, उस परमाणु ब्लास्ट के मेरे शरीर से टकरा दी मेरे परखच्चे उड़ जाएँगे, उससे तुरंत बचना होगा और उसके लिए बिना कोई पल गंवाए मुझे होना होगा ट्रांसमिट। अपनी बेल्ट का एक स्विच दबाते ट्रांसमिट हुआ परमाणु मानो यही चाहता था चट्टान। मैं जानता था कि परमाणु ब्लास्ट से बचने के लिए तो ट्रांसमिट होगा, इसलिए मैंने पहले से ही सोच रखा था कि ऐसा होते ही मैं तेरे साथ ही इस मानव को ट्रांसमिट करके उसके अणु तेरे अणुओं से मिलाऊँगा। ओ नो, तू अब अपना पहले वाला रूप कभी ना प्राप्त कर सकेगा। हा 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 हा।
अब तू अपने शरीर में अब तू अपने शरीर में आ मिले दूसरे मानव के शरीर से छुटकारा पाने की सोच, तब तक मैं यहाँ रखी यूरेनियम धातु को अपने ग्रह पर ट्रांसमिट करता हूँ। इधर चट्टान अपना लक्ष्य पूरा करने में व्यस्त हुआ और इधर प्रोफेसर ने परमाणु के शरीर को ट्रांसमिट किया। कुछ क्षण के बाद ही घटना स्थल से कुछ ही दूर दो अलग अलग शरीर अपना अपना रूप धारण कर रहे थे। शुक्रिया प्रोफेसर, जो आपने मुझे इस अजूबे रूप से छुटकारा दिलवाया।
लेकिन आप मुझे घटनास्थल से इतना दूर क्यों ले आए? तो मैं वह उपाय बतलाने के लिए जो पृथ्वी को उसे बला से छुटकारा दिला सकता है। सच? हाँ परमाणु, ध्यान से सुनो, मैं तुम्हें वह उपाय बताता हूँ जो परमाणु ने अपनी सारी एकाग्रता उस आवाज़ पर केंद्रित कर दी जो बता रही थी कि उस चट्टान को ख़त्म करने का उपाय जो पृथ्वी से धातु का नामो निशान खत्म कर देना चाहता था। इस ग्रह के समय अनुसार मेरे नष्ट होने में कुछ ही समय बाकी है, इसलिए मैं उस समय का भरपूर उपयोग करते हुए यहाँ की ज़्यादा से ज़्यादा धातुओं को अपने ग्रह पर ट्रांसमिट कर देना चाहता हूँ।
ये सब अब भूल जा चट्टान, तेरे जीवन का जो समय बचा है वह अब जूते खाने में गुजरेगा। परमाणु एक बार फिर चट्टान के सामने था। इसी बात ने चट्टान के क्रोध का ज्वालामुखी भड़का दिया। मेरी सफलता की राह में तू बहुत बड़ी अड़चन है भुनगे। अब पहले तुझे खत्म करके ही अपने अभियान को आगे बढ़ाने की सोचूँगा मैं। मेरे शरीर की हर चीज़ के साथ चट्टान ने उन हीरो को भी ग्रहण कर लिया है जिन्हें मैंने हीरो के चोरों से बरामद किया था। उसकी शक्ति के कारण ये हीरे पृथ्वी के हीरो से कई गुना शक्तिशाली हैं। प्रोफेसर ने बताया है कि यह हीरे ही चट्टान के विनाश का कारण बन सकते हैं, लेकिन तब जब मैं अपनी ट्रांसमिक तरंगों को हीरो से गुजार सकूँ। ऐसा होते ही हीरे मेरी तरंगों को कई सौ गुना अधिक शक्तिशाली बना देंगे और फिर वे तरंगें निश्चय ही चट्टान के वास्तविक शरीर से मेरे शरीर की संरचना को अलग कर देंगी। सब कुछ सोचते परमाणु के कंठ से अचानक चीख उबल पड़ी। और ऐसा क्यों हुआ इसका पता परमाणु को तुरंत ही चला। मैंने अपनी शक्ति बढ़ा दी है क्योंकि बहुत देर से तू छटपटाया नहीं है, तुझे अपने अंत का एहसास नहीं हुआ है और ना ही तू इतना बेखबर है कि मैं तुझे अपना निशाना बना सकूँ। आ भड़ाक! परमाणु के सीने से टकराया हुआ परमाणु ब्लास्ट साधारण ही था। शायद यही चाहता था चट्टान, क्योंकि दूसरा ही क्षण उसके शरीर से परमाणु तरंगें निकलकर ट्रक के बोनट से टकराई और उसे एक आश्चर्यजनक रूप देती चली गई, जिसमें ऐसे फंसकर रह गया परमाणु जैसे चूहेदानी में चूहा फंसता है। हा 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 हा। नष्ट होकर ही अब इस शिकंजे से तू बाहर निकलेगा परमाणु। बहुत ही भयंकर तरीके से नष्ट होगा तू, और तुझे नष्ट करेगी ये मिसाइल जो अपने सुपर गति से तेरे चीथड़े उड़ाते हुए गुजर जाएगी। उफ, परमाणु शक्ति का इससे अधिक आश्चर्यजनक उपयोग और क्या होगा। मैं परमाणु ईंधन से इस मिसाइल को चालू कर रहा हूँ। एक क्षण बाद ही यह अपने स्थान से छूट कर तेरा नाश कर देगी। चट्टान मिसाइल को परमाणु ईंधन से स्टार्ट करने में व्यस्त है, इसलिए एक पल के लिए उसका ध्यान मुझसे हट गया है। सिर्फ एक पल ही मेरे एक पल ही है मेरे पास खुद को और इस शहर को भीषण तबाही से बचाने के लिए। परमाणु ने पूरी शक्ति लगाकर अपने एक हाथ को इस काबिल बनाया कि वह हिल डुल सके और दबा सके परमाणु बेल्ट का वह स्विच। इधर से स्विच दबने के साथ ही परमाणु छल्ले अपने लक्ष्य की तरफ बढ़े और मिसाइल अपने लक्ष्य की तरफ। लेकिन मिसाइल का लक्ष्य अपने अब अपने स्थान पर कहाँ था? पर परमाणु छल्लों का लक्ष्य अभी भी अपने पूर्ववत स्थान पर था। परमाणु छल्ले थैली में बंद हीरो से टकराए और तुरंत उनसे आर पार गुजर गए। लेकिन अब वे साधारण परमाणु छल्ले कई हजार गुना अधिक शक्तिशाली थे, इसलिए उन परमाणु छल्लों ने अब दिखाना ही था वह चमत्कार। परमाणु छल्लों में हो रही थी जबरदस्त क्रियाएं, उनसे चट्टान के शरीर से परमाणु के शरीर की संरचना अलग हो रही थी और वह वापस अपना चट्टानी रूप धारण कर रहा था। और जैसे ही चट्टान का चट्टानी रूप वापस लौटा, वैसे ही मैंने तुम्हारे ग्रह के प्राणियों की बुद्धि को बहुत कम आंका परमाणु, इसलिए मुझे तुम्हारा शरीर छोड़ने का नुकसान उठाना पड़ा। आह!
लेकिन इससे मुझे एक लाभ भी हुआ है। तुम्हारे साथ साथ मैं भी नष्ट होने से बच गया। लेकिन मुझे बचने की खुशी नहीं, अपनी हार का दुख है परमाणु। इसलिए अपनी इस हार को जीत में बदलने के लिए मैं जल्द ही लौटूँगा और तब इस ग्रह का कोई भी दिमाग इसे तबाह होने से नहीं बचा पाएगा। इस बार जो तू पृथ्वी पर वापस आया तो पृथ्वी पर आया तो वापस नहीं लौट पाएगा शैतान। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं परमाणु सीरीज़ की अगली कॉमिक्स
इतिहास में। तब तक के लिए धन्यवाद।